नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Kisan Dairy Farm में आपका स्वागत करते हैं। इस वीडियो में हम जानकारी देने वाले हैं machali palan loan yojana के बारे में। इस स्कीम को pradhanmantri matsya sampada yojana भी कहा जाता है, अर्थात इसे PMMSY योजना भी कहा जाता है। दोस्तों, देश में कई किसान खेती के साथ साथ मछली पालन करके अपनी आय बढ़ा रहे हैं। मछली पालन से किसानों की आय में बढ़ोतरी हो रही है। मछली पालन करने वाले कई प्रगतिशील किसानों को देखकर अन्य किसान भी मछली पालन का व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं, पर उनको मछली पालन के लिए ट्रेनिंग और सरकार के द्वारा जो लोन की सुविधा दी जाती है उसके बारे में कोई खास जानकारी नहीं होती है। इसलिए हमने आपको ये वीडियो बनाया है ताकि आप ये लाभकारी व्यवसाय करके अच्छी खासी आमदनी कर सकें। मछली पालन करने वाले किसानों को मछली पालन पर सरकार की तरफ से चलाई गई योजना की जानकारी होना दोस्तों बेहद ही ज़रूरी होता है, क्योंकि इसका आप लाभ उठाकर मछली पालन व्यवसाय को कर सकते हैं। दोस्तों, हम बात करें तो मछली पालकों के लिए केंद्र सरकार की ओर से pradhanmantri matsya sampada yojana चलाई जा रही है। और दोस्तों, इसमें मत्स्य विभाग की तरफ से, मछली पालन विभाग की तरफ से आपको लोन दिया जाता है और लोन में आपको सब्सिडी दी जाती है। हाँ जी दोस्तों, तो इसमें आपको सबसे पहले बता दें दोस्तों कि इसमें सरकार की तरफ से जो सब्सिडी है वो सत्तर प्रतिशत तक दी जाती है और इसमें आपको दस लाख रुपए तक का लोन मिलता है और जो आपको ब्याज देना होता है दोस्तों वो आठ परसेंट तक की आपको सालाना ब्याज देना पड़ता है। इसमें ज़्यादा आपको ब्याज भी नहीं देना पड़ता है इस स्कीम के तहत आप अगर लोन लेते हैं तो। सबसे पहले दोस्तों आपको इसमें जो आपके नज़दीक मछली पालन विभाग है वहाँ पे आपको विजिट करना है और वहाँ पे विभाग में आपको पूरी जानकारी ले लेनी है। इसके बाद ही आपको बैंक में विजिट करना है। बैंक में विजिट करने के बाद आपको जो आवेदन फॉर्म है लोन के लिए वो आपको पूरा भर देना है और जो उसके लिए आपको आवश्यक दस्तावेज चाहिए होंगे में होंगे जो बैंक में आपको लोन के लिए जमा करवाने हैं वो दस्तावेज आपको बता देते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आवेदक का आधार कार्ड चाहिए होगा इस लोन को अप्लाई करने के लिए। जो लोन आपको बैंक में अप्लाई करना उसमें ये डॉक्यूमेंट आपको जमा करवाने हैं। निवास प्रमाण पत्र आपको जमा करवाना है, जिसको हम डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी कहते हैं, जो आपको तहसील में बनवाना होता है। इसके बाद आपको दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपको उस फॉर्म के साथ अटैच कर देने हैं जो लोन फॉर्म आप भर के बैंक में जमा करवाने वाले हैं। प्रशिक्षण प्रमाण पत्र ये भी आपको दोस्तों ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होता है जो केंद्र सरकार के द्वारा आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है, वो भी आपको एक प्रमाण पत्र जो मिलेगा वो आपको बैंक में जमा करवाना है। बैंक अकाउंट की जो पासबुक की फोटोकॉपी भी आपको जमा करवा देनी है बैंक में लोन के साथ अटैच करके। इसके बाद दोस्तों ज़मीन की नकल या जमाबंदी, दोस्तों इसकी बात करें तो जो अगर आपके पास खुद की ज़मीन है तो इसमें आप क्या कर सकते हैं कि जो ज़मीन की नकल या जमाबंदी आप वहाँ पे जमा करवा सकते हैं बैंक में। अगर ये आपके पास, अगर आपके पास ज़मीन नहीं है और आपने ये व्यवसाय शुरू करने के लिए अगर आपने ज़मीन किराए पे या लीज़ पे ली है तो उसको आपका लीज़ एग्रीमेंट या आपको किराए का जो हल्फनामा है, एग्रीमेंट है, वो तहसील में बनवाना पड़ता है और उसके बाद वो बैंक में जमा करवाना पड़ता है। ये डॉक्यूमेंट आपका होना ज़रूरी है। अगर वही आपने अगर तालाब जैसे ग्राम पंचायत से आपने अगर पट्टे पर लिया है, किराए पे लिया है जो तालाब ग्राम पंचायत से आपने, तो उसका भी दोस्तों आप एग्रीमेंट बनवा के बैंक में डॉक्यूमेंट के साथ अटैच करके आप जमा करवा सकते हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट आपको बैंक में लेके जाने हैं दोस्तों, और इस स्कीम के तहत आप बता सकते हैं कि आपको इस स्कीम के तहत लोन चाहिए और वहाँ पे आपको बैंक की तरफ से फॉर्म दिया जाएगा और फॉर्म आपको पूरा भर के वहाँ पे जमा करवा देना है। जमा करवाने के तुरंत बाद एक हफ्ते के अंदर आपका वेरिफिकेशन हो जाता है और जैसे ही वेरिफिकेशन होता है दोस्तों, अगर आपका सिविल स्कोर वगैरह अच्छा है और आप किसी बैंक के साथ डिफ़ॉल्टर नहीं है तो आपको ये लोन की रकम दे दी जाती है, जिसमें आपको 50% आपको केंद्र की सरकार से सब्सिडी दी जाती है। वही 20% जो सब्सिडी होती है दोस्तों, बीस नहीं सॉरी, आपकी 25% तक की सब्सिडी मिलती है, कहीं 20 भी मिलती है दोस्तों किसी राज्य में, किसी भी राज्य में 25% भी सब्सिडी आपको राज्य सरकार के द्वारा दी जाती है। और आपको उसके बाद जो सब्सिडी है दोस्तों, छः महीने के अंदर ही आपको वो सब्सिडी मिल जाती है, आपके बैंक अकाउंट में आ जाती है। और जो किस्तें हैं दोस्तों, जो लोन की इंस्टॉलमेंट है वो आपको हर महीने बैंक को पे करनी होती है। तो ये हमने आपको पूरी जानकारी दी है किस तरह से आप लोन ले सकते हैं, बैंक में क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको जमा करवाने हैं और इस स्कीम का नाम क्या है, पूरी हमने आपको जानकारी दी है। दोस्तों आपकी कोई भी क्वेश्चन या कोई भी क्वेरी है तो वीडियो पर कमेंट करें, आपके वो पूरी जानकारी इस स्कीम के बारे में दी जाएगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।